यस, हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप अच्छे होंगे, आपके घर पर सब अच्छे होंगे। मैं kush kumar स्वागत करता हूं आप लोगों का आप ही के इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है iq adda। हम लोग कर रहे थे पेपर वन ctet previous year का ईवीएस सेक्शन हम लोग कर रहे थे, इन्वायरमेंटल स्टडी हमने करा था। पहला पार्ट मैंने करवा दिया, तो पहला क्लास मैंने किया था, प्लेलिस्ट में मैंने डाल दिया हूँ। और साथ में साथ में ये बता फोर थ्री और व्हाट्सएप ग्रुप भी मैंने बनाया है, जो सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे रखा हूँ, फिर से मैं दे दूंगा, वहाँ जाके आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, मुझसे जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग जो, अ, हाफ किया था, आज मैं आगे बढ़ूंगा, 75 क्वेश्चन नंबर तक किया था, आज मैं उसके आगे चलूंगा, 76 क्वेश्चन नंबर से मैं पढ़ूंगा, ठीक है। मतलब मैं नहीं, आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है, मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर यह है कि ये ईवीएस है, तो आज दूसरा क्लास है, तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। आज का सेशन क्या है, क्वेश्चन नंबर 76 क्या कहता है देखते हैं, ठीक है। इसका सिलेबस मैंने पहले बता दिया था, आप लोगों को पता होगा, सिलेबस देखने का भी टाइम नहीं, वो बीत गया जो टाइम देखना था, ठीक है। तो मेन टर्म में हम लोग आते हैं। यहाँ पर एक रिक्वेस्ट करूंगा मैं, अ, चैनल पर यदि आप नए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन जरूर दबाएगा, और प्लीज़ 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 रिक्वेस्ट है, इसे शेयर जरूर करिए, उन लोगों तक पहुंचाइए जिसे खास ज़रूरत है। बात समझ में आ रही है ना, मैं आप लोगों के लिए काम करता हूँ, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हो गया जितना बात करना था हमें, ठीक है। सब कुछ मैं चेक कर लेता हूँ, वीडियोस वगैरह ठीक है, यहाँ पर, अ, पेंसिल्स में मेरे ठीक है, पेन मतलब मेरे ठीक है, ठीक है। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूँ, पिक्चर भी ठीक हो रहा है, हाँ। चलिए क्वेश्चन नंबर 76 क्या कहता है, आज का पहला क्वेश्चन कहता है, एक पब्लिक स्कूल में प्रत्येक कक्षा में लगभग 2 से 3 बच्चे विशेष आवश्यकता वाले हैं। कुछ बच्चे शारीरिक या मानसिक रूप से विकलांग मतलब बाधित हैं। ये बच्चे अन्य बच्चों के साथ उसी कक्षा में एक साथ पढ़ते हैं। उपयुक्त पब्लिक स्कूल निम्न में से किसका अनुपालन करता है? कह रहा है यहाँ पर एक पब्लिक स्कूल है जहाँ पर नॉर्मल बच्चे भी हैं, कुछ, अ, मतलब, उम, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे भी हैं, क्लियर है। तो वहाँ पर जो पब्लिक स्कूल है वो किस पैटर्न के अकॉर्डिंग वो अपनी व्यवस्था को लागू करेगा या चलाएगा। चार ऑप्शन है। पहला कहता है सतत और व्यापक मूल्यांकन है, कंपेंस-, कंपेंसेटरी लर्निंग, ठीक है। तो क्या होगा, ये सब वर्ड कभी कभी नहीं मिलते, साइकोलॉजी है ना, नए नए टर्म मुझे देखने को मिलेंगे, आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इसका आंसर क्या होगा, इसका सीधा सीधा आंसर होगा ऑप्शन 2, समावेशी शिक्षा। इंक्लूसिव एजुकेशन हमें सिखाता ही, हमें बताता ही है कि हम सबको मिलकर काम करना, हम सबको मिलकर स्टडी करना, अध्ययन करना, भले वो फिजिकली या मेंटली कुछ प्रॉब्लम उनको हो, फिर भी हम साथ में पढ़ेंगे, सबको, ए, ए, सबको हम लोग इंडिविजुअली चेक करेंगे, उन पर, अ, मतलब ध्यान देंगे हम लोग और सबको साथ लेकर चलेंगे। हाँ, बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़े तो डॉक्टर से कंसल्ट करके उसे स्पेशल स्कूल में भेजा जा सकता है, अन्यथा हम सब इकट्ठे स्टडी करते हैं, ठीक है।
आगे क्या है, क्वेश्चन नंबर 77 कहता है, कहता है सरिता की शिक्षिका उसे विभिन्न सामूहिक गतिविधियों में शामिल रखती है। मतलब एक सरिता की एक स्टूडेंट है, उनकी कोई टीचर है, उसको अलग अलग एक्टिविटी में इन्वॉल्व रखती है, जैसे समूह चर्चा, समूह परियोजना इत्यादि। समूह में ग्रुप डिस्कशन या फिर कुछ प्रोजेक्ट वर्क है ग्रुप में, है ना, इस तरह उसको बिजी रखती है। तो उसकी शिक्षिका सीखने के किस आयाम का अनुगमन कर रही है, तो वो कौन सा स्टेप फॉलो कर रही है? मनोरंजन द्वारा सिखाना चाह रही है, वो भाषा निर्देशन सिखाना चाह रही है, प्रतियोगिता आधारित सिखाना चाह रही है, या फिर चौथा सामाजिक गतिविधि के रूप में सिखाना। किस तरह वो चाहती है स्टडी करवाना बच्चों को। देखिए इसका सीधा सीधा आंसर होगा, आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो पॉज करके इसका सॉल्यूशन देने का कोशिश करेगा, मैं रिक्वेस्ट आप लोग से करता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर आंसर बता दे रहा हूँ। यहाँ पर इसका आंसर होगा सामाजिक गतिविधि के रूप में सिखाना चाहती वो, मतलब एक्टिविटी करवा रही है, करके सीखना। जॉन डीवी ने हमें बताया करके सीखने में बच्चे ज़्यादा सीखते हैं, खुद से एकदम प्रैक्टिस करते हैं ना, खुद से सेल्फ वो सीखते हैं करके, इसलिए वो क्या कर रही है, सामाजिक गतिविधि लोगों के रूबरू होगी, लोगों से इन्वायरमेंट से रूबरू होगी, चीज़ों को जानेगी, समझेगी और अच्छी तरह से वो सीखेगी। क्लियर है। 78 क्या कहता है, कहता है रोहन के विद्यालय में एक विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। इसका आयोजन एक उद्देश्य के साथ किया गया था। आपके विचार से कौन सा उद्देश्य सर्वाधिक उपयुक्त है? मतलब एक प्रोजेक्ट आप लोगों ने किया होगा, मैंने भी किया था। मैं तो ऐसे पढ़ता नहीं था, लंपट था एक नंबर का स्कूल का। आज मैं अपने स्कूल जाता हूँ, सबको याद रखते हैं, ठीक है। हमारा कंडीशन अलग था, स्कूल के टाइम में कोई एम नहीं था, पढ़ाई लिखा सिर्फ क्रिकेट, अन्यथा क्रिकेट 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 क्रिकेट, बस वही था। तो पढ़ता लिखता तो नहीं था, बट एक बार दो बारी प्रोजेक्ट में शामिल हुआ था साइंस वाले में, ठीक है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो प्रदर्शनी किया गया था स्कूल में लगाया गया है, वो उसका उद्देश्य क्या है। कहता है ऑप्शन में पहला कहता है विभिन्न व्यवसायियों के लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करने के लिए, व्यवसाय के लिए भाई हम पढ़ाते नहीं हैं उन्हें, क्लियर बात है, एलिमिनेट करेंगे। दूसरा कहता है शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराना, चलिए ठीक है यहाँ तक। विद्यालय का नाम प्रसिद्ध करना, विद्यालय का नाम प्रसिद्ध नहीं करें क्योंकि कोई भी क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे बच्चों को सेंटर में रखकर बात करेंगे हम, ठीक है। तो स्कूल और टीचर वो बात की बात है, पेरेंट्स वो बात की बात है, ठीक है। अभिभावक को संतुष्ट करना है जी, करते रहिए आप अलग है। एक ही आंसर मुझे मिल रहा है, ऑप्शन नंबर 2 सही जा रहा है। शिक्षार्थियों या स्टूडेंट्स के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध करना, वो क्रिएटिविटी अपना बाहर निकालेंगे, कोई भी प्रोजेक्ट करेंगे, किसी भी असाइनमेंट को करने में यदि वो इन्वॉल्व होते हैं तो, क्लियर है। आगे कहता है 79 कक्षा में एक प्रभावी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया होती है जब शिक्षक बच्चों के ज्ञान को पढ़ाई जाने वाली नई संकल्पना के साथ जोड़ने में सहायता करता है। इसके पार्श्व में निहित उद्देश्य है डैश को बढ़ावा देना। मतलब कह रहा है कि एक क्लासरूम।
साथ वो जोड़ पाए। अब जोड़ करके वो क्या करना चाह रहा है टीचर, उसके पार्श्व, उसके पीछे, उसके आगे क्या उद्देश्य निहित होना चाहिए। ऑप्शन है, चार ऑप्शन कहता है ज्ञान का सह संबंध स्थानांतरण करना, व्यक्तिगत भिन्नताओं, व्यक्तिगत भिन्नताओं, तीसरा कहता है शिक्षार्थी स्वायत्तता, और चौथा कहता है पुनर्बलन। जल्दी से इसका आंसर दीजिए क्या होगा, जल्दी से बताइए। देखिए यहाँ पर यदि मैं बोलूँ, इसका डाउट मुझे थोड़ा सा हो रहा है, दो ऑप्शन मुझे क्लियर हो रहा है। ज्ञान का साथ संबंध स्थानांतरण भी कर सकता है, व्यक्तिगत भिन्नता भी होता है। क्यों? क्योंकि देखिए डाइवर्सिटी बहुत जगह पाया जाता है हम लोगों में, हर बच्चे अलग अलग पैटर्न से सीखते हैं, अलग अलग ज्ञान लेकर आके आते हैं, अपने स्कूल में आते हैं, क्लासरूम में आते हैं, कुछ का कल्चर अलग है, कुछ का इन्वायरमेंट अलग है घर का, प्लस ये तो भिन्नता हो गया। लेकिन पहला ऑप्शन कह रहा है ज्ञान का साथ संबंध और स्थानांतरण, मतलब वो जो नॉलेज है पुराने नॉलेज के साथ जोड़ रहा है ना, इसलिए ऑप्शन एक सही जाएगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कि वो साथ संबंध बढ़ाएगा, रिलेशन बनाएगा पुराने नॉलेज के साथ अपने आने वाले नॉलेज में, या फिर वो जो सीख रहा है, और स्थानांतरण भी वो करेगा आगे जा करके। क्लियर है? तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक नंबर सही जा रहा है। देखिए व्यक्ति भिन्नता होता है वो अलग बात है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऑप्शन ए सही जा रहा है। क्लियर है? एट्टी क्या कहता है क्वेश्चन नंबर अस्सी कहता है प्रयोग और प्रयोगात्मक कार्य करते हुए श्यामा का निष्पादन कक्षा में सर्वश्रेष्ठ होता है। मतलब प्रयोग करती है, एक्सपेरिमेंट या प्रैक्टिकल वर्क होता है, तो श्यामा नाम का कोई स्टूडेंट है, नाम की एक स्टूडेंट है, उसका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है क्लास में, ठीक है, तो उसे बहुत सृजनात्मक शिक्षार्थी माना जाता है, इसलिए वह डैश के द्वारा संकल्पनाओं को सीखती है। तो वो अपने आप को बना के रखी है, किस तरह से वो सीखती है। पहला अनुकरण द्वारा, दूसरा कहता है अभिसारी चिंतन द्वारा, तीसरा कहता है अपसारी चिंतन द्वारा, चौथा कहता है मॉडलिंग द्वारा। सबसे पहले अनुकरण और मॉडलिंग नहीं होगा, मैं यहाँ पर एलिमिनेट कर दिया, दो ऑप्शन आपके लिए दो छोड़ दिया हूँ, जल्दी से आंसर दीजिए क्या होगा, इंग्लिश में देखने दीजिए, डाइवर्स, ठीक है, इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, डाइवर्जन, क्या बोलते हैं, डाइवर्जेंट थिंकिंग के अकॉर्डिंग वो काम करता है। डाइवर्जेंट थिंकिंग क्या होता है, अलग अलग बिंदुओं में अलग अलग रूपों में वो चीज़ों को स्टडी करते हैं जब बच्चे, तो क्या अपसारी कहलाते हैं। अभिसारी मत करिएगा, ठीक है। 81 क्या कहता है, 81 कहता है डैश के अलावा बच्चे विकास को आकार देने वाले वातावरणीय कारकों में निम्नलिखित सभी शामिल हैं। किसी एक के अलावा, किसी एक के अलावा विकास का जो स्तर होता है, जो आकार होता है उसके इन्वायरमेंट में, बच्चों के इन्वायरमेंट में, वो कौन-कौन से शामिल है सिर्फ एक के अलावा। शारीरिक गठन है या वो, एक मिनट मेरे पेन का आदत नहीं ना है तो ये दिक्कत हो जाता है मुझे, ठीक है। शारीरिक गठन, सांस्कृतिक शिक्षा की गुणवत्ता, चौथा पौष्टिक गुणवत्ता, कौन सा शामिल है और किसी एक को छोड़ करके, जल्दी से बताइए। देखिए शारीरिक गठन इसका आंसर होगा, क्यों मैं बता देता हूँ। देखिए संस्कृति जो है, अलग-अलग कल्चर होते हैं, लोगों के पास अलग-अलग इन्वायरमेंट होता है, वातावरण, यहाँ पर वर्ड भी यूज किया गया है, ठीक है, तो सबका अपना अपना एक तरीका होता है, क्लियर है। दूसरा शिक्षा की गुणवत्ता, ठीक है, बाय नॉलेज जो क्वालिटी होता है एजुकेशन का अलग अलग होता है, घर का अलग हो गया, सोसाइटी का अलग हो गया, आपके स्कूल का अलग हो गया, क्लास का अलग हो गया, और पौष्टिक गुणवत्ता क्वालिटी क्या होता है, न्यूट्रिशन हो गया, ये भी शामिल है। तो ये जो तीन है ना शुरुआत वाला, ये शामिल होता है एजुकेशन इन्वायरमेंट में। लेकिन सारी गठन हमारा फिजिक, फिजिक कैसा वो मैटर नहीं करता है, लड़का हो या लड़की हो, बड़ा हो या छोटा हो, मोटा हो या।
सीमा प्रत्येक पाठ को रट कर तुरंत सीख लेती है, जबकि लीना चर्चा व ब्रेन स्टॉर्मिंग के बाद प्रत्येक पाठ को समझती है। यह डैश के विकासात्मक सिद्धांत की ओर संकेत करता है। मतलब दो कैंडिडेट है, दो स्टूडेंट है, वो क्या करे, एक सीमा है और एक लीना है, एक सीमा और एक लीना। सीमा क्या करती है, इसको रट लेती है, रोट लर्निंग पर बल देती है, और ये क्या करती है, लीना ब्रेन स्टॉर्मिंग करती है। तो पूछ रहा है वो दोनों किस तरह का विकास के डेवलपमेंट के कौन से प्रिंसिपल्स को फॉलो कर रही है। चार ऑप्शन है, पहला कहता है अंतर संबंध, दूसरा कहता है व्यक्तिगत भिन्नताओं के द्वारा, तीसरा कहता है सामान्य से विशिष्ट की ओर, चौथा कहता है निरंतरता का द्वारा, निरंतरता मतलब रेगुलर है ना, कंटिन्यूटी जिसमें हम लोग लाते हैं, हाँ इंग्लिश वही है कंटिन्यूटी। तो जल्दी से इसका आंसर बताइए। देखिए इसका आंसर जाएगा, मैं एलिमिनेट पहले करता हूँ। देखिए अंतर संबंध नहीं होगा इसमें, ठीक है, अलग अलग रिलेशन बनाएगा और निरंतरता कंटिन्यूटी नहीं होगा, ठीक है। अंतर संबंध दोनों में जा रहा है, उनका भी इनका भी, कंटिन्यूटी इनका भी, दोनों तो स्टडी कर रहे हैं ना, अध्ययन तो दोनों कर रहे हैं, बस प्रिंसिपल पूछा तो याद रखिएगा व्यक्तिगत भिन्नता इस पर जनरली फोकस करें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। क्यों? क्योंकि वो अलग तरीके से काम कर रही है, ये अलग तरीके से काम कर रही है, वो अलग रोट लर्निंग का मेथड अप्लाई कर रही है, ये ब्रेन स्टॉर्मिंग का आ, मतलब अपना पूरा एक मतलब एक क्या बोले हम उसके कंस्ट्रक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू लगा रही है वो ना, अपना नई नई चीज़ों को खोजती है, नई तरीके से अध्ययन करती है, स्टडी करती है। बात समझ में आएगा तो व्यक्ति भिन्नता इसका आंसर जाएगा। क्वेश्चन नंबर 83 क्या कहता है, सहयोगात्मक अधिगम में पुराने एवं अधिक दक्ष विद्यार्थी छोटे एवं कम कुशल विद्यार्थियों का आकलन करते हैं, इसका परिणाम है क्या है रहा यहाँ पर, जो सहयोगात्मक अधिगम है पुराने या फिर जो स्टूडेंट है और जो अधिक दक्ष हैं, बात समझ रहे ना, मतलब उसका आकलन करने चलते हैं वो, तो इसका परिणाम क्या होता है जल्दी से बताएगा। उच्च उपलब्धि व स्वगरिमा होता है, हायर अचीवमेंट या सेल्फ एस्टिमेट होता है, उच्च नैतिक विकास होता है, समूह में द्वंद्व होता है या गहन प्रतियोगिता होती है। सबसे पहले द्वंद्व की बात कहीं करना ही नहीं है, बहुत बड़ा पाप है ये, इसे नहीं करेंगे तो इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए चार ऑप्शन में। देखिए उच्च उपलब्धि व स्वगरिमा इसका आंसर जाएगा, क्लियर बात है। हायर अचीवमेंट और सेल्फ एस्टिमेट हम लोग करेंगे क्योंकि वहाँ पर दिखाया गया कि लो लेवल का बच्चे को हायर लेवल के बच्चे, मतलब लेवल इट मीन्स नॉलेज के बेसिस पर, क्लियर है ना, उम्र या क्लास के बेसिस पर नहीं, ठीक है। आगे चलते हैं 84 कहता है डिसलेक्सिया मुख्यतः डैश की समस्या से संबंधित, आपको सीधा सीधा याद रखना, ग्राफ मतलब होता है लिखना, लिखने से संबंधित डिस क्या बोलते हैं, देखिए दिमाग से उठ रहा है, ठीक है, डिसग्राफिया जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है, और डिसलेक्सिया होता है हमारे पढ़ने से संबंधित, ठीक है, समझ में डिसकैलकुले कैलकुलेशन से मैथमेटिकल टर्म से आता है। आगे चलते हैं 85 कहता है पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में संकल्पनाओं को स्पष्ट करने के लिए कविता कविताओं और कहानियों का प्रयोग करना डैश सहायता करता है। मतलब पर्यावरण अध्ययन में या पर्यावरण का जो सिलेबस है, तो थोड़ा सा जूम कर लूँ, हाँ, पर्यावरण का जो अध्ययन है उसमें कहानी या कविता को शामिल किया गया, क्यों क्यों किया गया है और वो क्यों है, क्या हेल्प करता है हमारा। पहला कहता है शिक्षार्थियों में निहित भाषा एवं संस्कृति विविधताओं का ध्यान रखने में, दूसरा कहता है सही दिशा में विद्यार्थियों की ऊर्जा का सरणीकरण करने में, तीसरा कहता है पाठ को आनंदयी और रोचक बनाने के लिए, चौथा कहता है स्थानीय व वैश्विक स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने की योग्यता को बढ़ावा देने के लिए। इसका आंसर मुझे करते तो कहानी वगैरह क्या करते हैं, हम सभी के बारे में स्टोरीज पढ़ते हैं, पोएम हमें क्या करते हैं, कंस्ट्रक्टिव आइडियाज़ देते हैं, फीलिंग्स लाते हैं, इमोशन लाते हैं पोएम वगैरह में ना। कहानी अच्छाई बुराई और मौसम से संबंधित, एजुकेशन से संबंधित, किसी महापुरुषों के संबंधित, किसी फैक्ट्री के बारे में जाना, रोड के बारे में जाना, ट्रैफिक के बारे में जाना, इन्वायरमेंट के बारे में जाना, जानवरों के बारे में जाना है ना, चिड़ियाघर के बारे में जाना, पर्यावरण के बारे में जाना, ये सब सारे क्या होता है, ये हमारे स्थानीय और वैश्विक दुनिया को जोड़ने का काम करता है ये हमारा। और वो क्या करता है, बच्चे अपने खोज और कल्पना पर बल लगाते हैं, दबाव देते हैं, दबाव मतलब बल लगाना, ठीक है, मेरा सेंस वो समझ लेगा, तो उस पर लगाकर वो आगे बढ़ने का कोशिश करते हैं, ज्ञान अर्जित करते हैं। तो इसका आंसर फोर जाएगा, क्लियर है। आगे चलते हैं, 86 क्या कहता है, कहता है एक शिक्षक पढ़ाते समय श्रव्य दृश्य सामग्री एवं शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करता है, क्योंकि वो मतलब क्या करता है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल का यूज करता है, प्लस खुद का भी बॉडी एक्टिविटी करके वो पढ़ाता है। क्यों करता है ऐसा, टीचर क्यों करते हैं? पहला ऑप्शन कहता है प्रभावी आकलन को सुगम बनाने के लिए, दूसरा कहता है शिक्षार्थियों को दिशा परिवर्तन उपलब्ध कराते हैं, तीसरा कहता है अधिगम वृद्धि में अधिगम वृद्धि में अधिकतम इंद्रियों का उपयोग करते हैं, चौथा कहता है शिक्षक को आराम उपलब्ध कराते हैं। अरे बाबा, इसे कैंसिल करिए, एक मैंने यहाँ भी एलिमिनेट कर दिया, और प्रभावी अनु आकलन सुगम बनाते हैं, ये भी एलिमिनेट मैंने कर दिया। दो ऑप्शन आपके लिए मैंने छोड़ दिया, दो और तीन, जल्दी से इसका आंसर बताइए। देखिए वो क्या करते हैं, अपने अलग अलग इंद्रियों का प्रयोग करते हैं। इसमें बच्चे भी करेंगे जब वो सुनेंगे और देखेंगे, ठीक है, वो अपने इंद्रियों का प्रयोग करेंगे। और टीचर क्या करते हैं, वो भी फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं तो वो भी अपने इंद्रियों का प्रयोग करके बच्चों को सिखाने का कोशिश करें ताकि बच्चे भी प्रयोग कर सके, सीख सके। क्लियर। प्राथमिक स्तर पर बच्चों का आकलन करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका डैश का प्रयोग करना है। मतलब प्राथमिक स्तर पर जो बच्चों का हम लोग क्या करते हैं, आकलन करते हैं या फिर उसका एसेस करते हैं, वो सबसे अच्छा तरीका क्या है, बेस्ट क्या है, प्राइमरी लेवल बेस्ट वे क्या है। पोर्टफोलियो, आवधिक परीक्षाएं, गृह कार्य देना या योगात्मक कार्य। सबसे पहले एलिमिनेट करें हम लोग, परीक्षा वरीक्षा पर ध्यान नहीं देंगे, गृह कार्य पर हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। जरूरत लगे ऐसा ऑप्शन तो आप गृह कार्य, छठे गृह कार्य के तब दीजिएगा, अन्यथा नहीं। क्लियर है। तो दो ऑप्शन फिर से मैंने आपके लिए छोड़ दिया, एक और चार, जल्दी से आंसर बताइए। देखिए इसका आंसर जाएगा पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो एक ऐसा चीज़ जिसमें पूरा समग्र हमें इन्वॉल्व किया जाता है, उसका रिपोर्ट कार्ड बनता है, उसके उसके मतलब क्या बोलते हैं हम लोग, लर्निंग एबिलिटी कैसा है उसका, फिजिकल एक्टिविटी कैसा है, क्लास का इन्वायरमेंट कैसा है, प्रेजेंटेशन क्या है उसका क्लास में, एक्टिविटी कैसा है, उसका रोल क्या है जीवन में, स्कूली जीवन में क्या है, सब के बारे में पोर्टफोलियो में जमा होता है, इकट्ठा सारा इन्फॉर्मेशन होता है। क्लियर है, इसलिए उसका आंसर। क्वेश्चन में 88 क्या कहता है, क्वेश्चन में 88 कहता है डैश के अलावा निम्नलिखित पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने की विधियां हैं। मतलब चार ऑप्शन है, इसमें से तीन आपको है पर्यावरण पढ़ाने की विधि है, लेकिन एक नहीं है। कौन सा नहीं है वो दिखाना अलावा पूछा है, डैश के अलावा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन कहता है व्याख्यानों द्वारा, दूसरा कहता है समस्या समाधान द्वारा, तीसरा कहता है सहयोगात्मक अधिगम और चौथा कहता है निर्देशित खोज द्वारा। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। देखिए लेक्चर मेथड जो होता है वो हायर लेवल पर होता है। बच्चों को क्या आप लेक्चर देंगे या हम मैं लेक्चर दूंगा, यदि आप भी फर्दर फ्यूचर टीचर बनते हैं तो आप क्या करेंगे, शिक्षक बनेंगे, आप लेक्चर दोगे बच्चों को नहीं ना, उससे बढ़िया कोई प्रोजेक्ट करवाएंगे आप उससे, है ना, समस्या समाधान क्वेश्चन पुटअप करेंगे, सहयोगात्मक कार्य करेंगे, कोऑपरेटिव लर्निंग करवाएंगे उसे, या फिर इंक्वायरी करवाएंगे, निर्देशित खोज कोई काम दे देंगे, बोलेंगे आप इस पर खोज करो, क्वेश्चन पुटअप करो, क्वेश्चन का खुद से निर्माण करो और आंसर दो, है ना। तो इसका आंसर क्या जाएगा, व्याख्यान पद्धति नहीं होगा। आगे चलते हैं 89 आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन कहता है पर्यावरण अध्ययन कहता है विशेषता प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए, दूसरा कहता है विशेषता पुस्तकों और परीक्षाओं पर ध्यान देना चाहिए, इसे कैंसिल करेंगे हम। तीसरा कहता है बच्चों के दृष्टिकोण को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए, ठीक है, उनके उनका दृष्टिकोण को स्वीकार करेंगे, सम्मान भी देंगे। चौथा कहता है अभिभावकों के विचारों को स्वीकार करना एवं सम्मान देना, यहाँ भी इसे हटाएंगे। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, पर्यावरण के शिक्षक को क्या करना है, आ, दो ऑप्शन मैंने कैंसिल कर दिया है, ठीक है, विशेषता प्रयोग पुस्तकों परीक्षाओं, हाँ परीक्षाओं पर, तो एक और तीन आपके लिए छोड़ दिया। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा, एक या तीन में। देखिए मैं ऐसे बोलूँगा ऑप्शन ए सही जा रहा है। पूछे क्यों, बच्चों का बच्चों का सम्मान तो मैं करूँगा, लेकिन जो बच्चों का दृष्टिकोण है मैं उसे स्वीकार कर लूँगा। बच्चे आम का इमली बोलेंगे, अब वो सोचेंगे कि ये गधा का गधा मतलब घोड़ा होता है, तो मैं मान लूँ। छोटे बच्चे वन क्लास के बच्चे ज़्यादा नॉलेज तो उनको होता नहीं है, तो क्या उनके दृष्टिकोण को मैं स्वीकार कर लूँगा? नहीं, इसलिए ये ऑप्शन नहीं जाएगा। सम्मान तो करूँगा ठीक है, लेकिन पहला ऑप्शन क्या रहा है, प्रयोगों पर ध्यान देंगे, हम एक्टिविटी करवाएंगे, पर्यावरण स्टडी है ना, उस पर हम लोग ध्यान देंगे। क्लियर है, ऑप्शन ए सही जाता। आज का लास्ट क्वेश्चन कहता है पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में अभ्यास एवं गतिविधियों को डैश उपलब्ध कराना चाहिए। तो पर्यावरण अध्ययन का जो पाठ्य पुस्तक है उसमें अभ्यास या गतिविधि, उसमें क्या हम ऐड कर सकते हैं, इका, इकाई के अंत में उसे ऐड कर सकते हैं, पाठ के अंत में ऐड कर सकते हैं, प्रकरणों के अंतर निर्माण में या पुस्तक में अलग अलग स्थानों पर। जल्दी से इसका आंसर दीजिए क्या होगा। जो भी पाठ्य पुस्तक में जो अभ्यास है या गतिविधि है, क्वेश्चंस वगैरह हैं और टेक्स्ट बुक में, उसको कहाँ हमें जोड़ना चाहिए। मैं इसे ऑप्शन तीन में जाऊंगा, प्रकरणों के अंतःकरण में, अंतर्निर्माण में, मतलब टॉपिक्स के बीच।
में बनाते हैं जाएंगे और समझते भी जाएंगे। क्लियर है? बात में समझ में आ गया। अंत में देना वो अलग बात हो तो एक्सरसाइज बुक होता है, एक्सरसाइज टेक्स्ट होते हैं, वो अलग बात है। बात समझ में आ गया। चलिए तो आज मैं इतना ही रखता हूँ। Thank you very much. फिर मैं मिलूंगा। आज देखता हूँ कल सुबह मैं अब टाइम सेट कर लूँगा। मुझे यहाँ पे ऑफलाइन में पढ़ाना होता है, खुद भी पढ़ना होता है, कुछ भी काम भी करना होता है। घर पर अकेले रहते हैं, अब मैं और फादर अलग रहते हैं ना, इधर दूसरे स्टेट में रहते हैं हम लोग, ठीक है। बात बाकी मेरी फैमिली दूसरे स्टेट में रहती है, तो इसलिए हम हमें काम भी करना देखना पड़ता है घर के, ठीक है। चलिए फिर मिलता हूँ मैं। Thank you very much. घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, बड़ों से आशीर्वाद लेते रहिए, छोटों को प्यार देते रहिएगा। और फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ शेयर जरूर करिएगा, मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। शेयर करके सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन जरूर दबाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सबके लिंक दे देता हूँ, आप वहाँ जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, मुझे फॉलो मुझे कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलता हूँ। Thank you very much.